Hello everyone, I T I Bharat skill YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले कोपा वालों के प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उनका हम सोल्यूशन करवाएंगे और किस लेवल के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से आप देख लेना किस लेवल के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन जो आपके पास तुरंत पहुंच जाएगा जब भी हम नई वीडियो अपलोड करेंगे। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों वीडियो बिल्कुल एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, मतलब क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है और ये प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चंस पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। तो क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दिया है। क्वेश्चन में पूछा गया माइक्रोसॉफ्ट जो एक्सेल वर्कशीट पहली कॉलम का लेवल क्या होता है। तो आपके सामने इस तरह से चार ऑप्शन मिलेंगे आपको, वन, ए, डबल ए और जेड मिलेगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो होगा हमारा ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर, मतलब फोर का ए होगा। मतलब ए जो होता है हमारा, ये क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशॉप की पहली कॉलम का लेवल होता है। आपने देखा होगा वर्कशॉप जो एक्सेल रहता है ना, उसमें जो ए लिखा रहता है ना, वो क्या होता है, पहली कॉलम का लेवल होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, और क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम वाले हैं, प्रीवियस एग्जाम में पूछे क्वेश्चन से ही, इसलिए आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से एक बार रट के जरूर जाएं। निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट पर एक समय के लिए प्रति संवेदी सेवा है? तो कौन सी है? देखो ईमेल भी नहीं है, फाइल ट्रांसफ़र भी नहीं है और फाइल डाउनलोड भी नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा option four is correct. Internet telephony क्या है हमारी, ये इंटरनेट पर एक समय के प्रति संवेदी सेवा है। तो इसका राइट आंसर फोर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दोस्तों पूरे के पूरे प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चन है और इसी तरह के आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। आप ये ना सोचें कि कंप्यूटर के एग्जाम के किसी अन्य एग्जाम के हैं तो आपके एग्जाम में नहीं पूछे। कंप्यूटर सबके लिए कॉमन ही रहता है, जहाँ जहाँ एक कंप्यूटर के कंप्यूटर क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वहाँ सबके लिए क्वेश्चन सेम ही रहते हैं। तो इसमें से चार ऑप्शंस आप बताएं। इसका राइट आंसर क्वेश्चन हमारा दिया गया कि एम एस वर्ड दो हज़ार सात के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो यहाँ पर कथन दिए गए दोस्तों, यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट के पेज लेआउट मेनू में नॉर्मल नाम का एक मार्जिन होता है। और हमारा दूसरा दिया गया एक समय के मतलब एक से अधिक माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट देखे जा सकते हैं और उन सभी को एक साथ संपादित यानी एडिट किया जा सकता है। तो आपके सामने इस तरह से चार ऑप्शन मिलेंगे कि सत्य है, कि दोनों सत्य हैं, कि दोनों असत्य हैं, एक सत्य एक सत्य होगा। तो इसमें से दोस्तों राइट आंसर हमारा फोर है, यानी कि पहला जो वाला है सत्य होगा और दूसरा वाला क्या होगा, असत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
और दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहेगा, क्वेश्चंस बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड है। अगला हमारा क्वेश्चन दिया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के संदर्भ में मैक्रो का क्या अर्थ है। तो मैक्रो का क्या अर्थ होगा, यहाँ पर ऑप्शन से दिए गए मैक्रो कमांड स्वचालित रूप से सामान सामग्री के साथ कई डॉक्यूमेंट बनाती है। और दूसरा दिया मैक्रो कमांड विभिन्न सामग्रियों के साथ कई ईमेल बनाने में मदद करती है। और तीसरा हमारा दिया गया माइक्रो संचालित रूप से ईमेल भेजने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक कमांड है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हुआ हमारा ऑप्शन नंबर फोर, मतलब कि इसका कहने का मतलब है माइक्रो कमांड और निर्देश की एक श्रृंखला जिन्हें आप किसी कार्य को स्वचालित रूप से पूरा करने के लिए एकल कमांड के रूप में क्या करते हैं, एक साथ ले आते हैं। तो right answer option number four होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया कि कंप्यूटर प्रणाली के संबंध में जी आई जी ओ का पूर्ण रूप क्या है। और बिल्कुल क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है प्रीवियस एग्जाम के। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा होगा क्या होगा, ये होगा गार्बेज इन गार्बेज आउट। इसका correct answer option third is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा जो protocol T C P oblique I P network पर ईमेल सर्वरों के बीच संदेशों के आदान प्रदान को संभालता है। तो कौन सा संभालता है, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, इसका करेक्ट आंसर है एस एम टी पी, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा गया, क्वेश्चन में सत्य और असत्य कथन की पहचान करना है। तो पहला हमारा दिया गया जो विनजिप कोई सम, जो संपीड़न यानी कंप्रेशन नहीं करता है। दूसरा हमारा दिया गया लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो आप बताएंगे इसमें से कौन सा, इस तरीके के चार ऑप्शन देंगे तो उसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा क्या, पहला तो हमारा असत्य होगा और दूसरा क्या होगा, जो लाइनक्स एक क्या है सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ना कि विन कोई संपीड़न कंप्रेशन नहीं करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों, आपकी एग्जाम में भी देखने के लिए बिल्कुल मिलेगा। क्वेश्चन में पूछा गया यू आर एल का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो यहाँ पर दिया गया यूनिफॉर्म रेफरेंस लोकेटर होता है, और दूसरा हमारा दिया यूनिक जो रिसोर्स लेवल होता है, और तीसरा हमारा दिया यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी यू आर एल का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, क्वेश्चन में पूछा गया विंडोज सेवन के रिक्त स्थान दिया गया अलग अलग संस्करण जिनमें से प्रत्येक अलग लेकिन परस्पर व्याप्त क्षमताओं के समुच्चय से जो समुच्चय से युक्त है, तो कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो हमारा है option number four is right answer. Six अलग अलग संकरण जो संस्करण है जिसमें प्रत्येक अलग अलग लेकिन परस्पर व्याप्त क्षमताओं के समुच्चय से युक्त होता है, कौन? Windows seven. अगला क्वेश्चन चलते हैं।
क्वेश्चन दिया गया दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट जो पावर पॉइंट होता है दो हज़ार सोलह निम्न में से किस मेनू आइटम का प्रयोग विभिन्न प्रस्तुति दृश्य यानी कि प्रेजेंटेशन व्यू विकल्पों को देखने के लिए किया जाता है? तो उसका जो राइट आंसर दोस्तों क्या दिया गया, व्यू, मतलब व्यू देखने के लिए किया जाता है। ठीक है, किसका? माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट जो दो हज़ार सोलह के जो मेन्यू आइटम का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? व्यू देखने के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं। और दोस्तों वीडियो के एंड तक बनी रहेगा। दोस्तों चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। तो क्वेश्चन दिया गया अगला, निम्नलिखित में से किसे दुनिया का पहला कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है? तो बताएं इसमें से राइट आंसर दोस्तों हमारा होगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि एप सॉरी दोस्तों आर्प नेट इसका करेक्ट आंसर होगा। तो अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन में पूछा गया, देख सकते हैं यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसी रो के अंतिम सेल में जाने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? तो उसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो हमारा होगा option number third is right answer, control plus right arrow. क्या जो इससे हम क्या करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में रो के अंतिम जाने के लिए हम इस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। अगर दोस्तों ये इसी तरह की अगर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट वर्क कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि यस, तो आपको कम से कम एग्जाम तक मैं आपको दो सौ ढाई सौ क्वेश्चन इसी टाइप से प्रीवियस क्वेश्चन करवा दूंगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सार्वजनिक नेटवर्क में एक निजी नेटवर्क का विस्तार है? तो कौन सा है? तो दोस्तों का जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि क्या है, सार्वजनिक नेटवर्क में एक निजी नेटवर्क का क्या है, विस्तार है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, निम्नलिखित में विकल्पों में से असंगत विकल्प का चयन करना। तो असंगत कौन सा है? तो दोस्तों इसमें देखिए ई ई पी रोम ये भी संगत है और एस आर ए एम ये भी संगत और डी आर एम ये भी संगत है, लेकिन जो हमारा थर्ड जो है मैग्नेट टेप क्या है, ये असंगत है, ये अलग है, इसलिए इसको अलग पूछा गया, तो ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आ चुका है और दोस्तों बिल्कुल क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है, ये प्रीवियस एग्जाम है, तो इसलिए आप पूरे ध्यानपूर्वक इन क्वेश्चनों को जरूर याद करके जाएं। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प व्यक्तियों के समूह के लिए पत्र और ईमेल या लेबल या लिफाफे बनाने और उन्हें प्रिंट करने की सुविधा देता है? तो कौन देता है दोस्तों? ये देता है हमारा फोर्थ नंबर, इसका राइट आंसर है मेल मर्ज जो होता है ये क्या करता है, पत्र, ईमेल और लेबल या लिफाफे बनाने और उन्हें प्रिंट करने की सुविधा कौन देता है? मेल मर्ज देता है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आया, क्वेश्चन में दिया गया कि विंडो टेन को किस वर्ष जारी किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर वो दो हज़ार पंद्रह में जारी किया, इसको आप याद कर लेना, दो हज़ार पंद्रह में क्या गया जारी किया गया था विंडोज टेन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन अगला हमारा दिया गया है कि कंप्यूटर की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है जिसे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के कोई कार्य करने में सक्षम बनाती है? तो कौन बनाती है? स्वचालन बनाती है। इसका करेक्ट आंसर होगा स्वचालन। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसे भी याद कर रखना। इसमें पूछा गया कि सी ए डी का पूर्ण रूप क्या है? तो सी ए डी का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइन क्या है हमारा सी ए डी का फुल फॉर्म है। और दोस्तों वीडियो को जरूर शेयर करें अपने स्टडी ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, जिससे अन्य छात्रों को भी इसका लाभ मिल सके। अगर दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला हमारा क्वेश्चन दिया एस आर ए एम में एस का जो है, एस जो सिंबल बना है इसका फुल फॉर्म बताना है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों दिया गया वो हमारा है ऑप्शन नंबर थर्ड यानी स्टैटिक, इसका करेक्ट आंसर होगा। इसका फुल फॉर्म क्या है? स्टैटिक। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन आ चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें M F L O P S क्या है? तो क्या है इसका जो राइट आंसर वो हमारा, इसका उपयोग हम सी पी यू की गति को मापने के लिए करते हैं। किसका? M F L O P S जो हमारा किसका करते हैं? सी पी यू की गति मापने के लिए करते हैं। अगले क्वेश्चन चलते हैं। और दोस्तों वीडियो जरूर शेयर करें अपने स्टडी ग्रुप में। अगर आप इसी तरह के अगर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में यस करके कमेंट करना। अगला क्वेश्चन दिया है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल निम्नलिखित में से कौन वैध एक्स सॉरी वैध सेल एड्रेस नहीं है? तो कौन सा नहीं है? बाकी ये भी ऑप्शन फर्स्ट भी है, थर्ड भी है, फोर्थ ये सभी के सभी क्या हैं दोस्तों वैध सेल एड्रेस हैं। बाकी जो ऑप्शन टू हमारा है ये नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन देख सकते हैं। क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन किसी अनुच्छेद यानी पैराग्राफ के पहले अक्षर को कई लाइनों में फैलाता है? तो कौन फैलाता है? ये ड्रॉप कैप फैलाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दोस्तों अगला आ चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है। इसमें पूछा गया, आप देख सकते हैं यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से मौजूदा माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन एक नई स्लाइड जोड़ने का कीबोर्ड शॉर्टकट कौन सा है? तो दोस्तों आप जितने भी शॉर्टकट्स की है ना उनको ज़रूर याद करके जाएं, हंड्रेड परसेंट आप पे पूछे जाएंगे, इसलिए आप उनको ज़रूर याद करें। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है कंट्रोल प्लस एम जो होता है ना, ये क्या करता है, एक नई स्लाइड को जोड़ने का काम करता है कीबोर्ड का शॉर्टकट की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुप्रयोग यानी परत यानी एप्लीकेशन जो लेयर प्रोटोकॉल नहीं है? तो कौन सी नहीं है? टी सी पी नहीं है, बाकी ये सभी के सभी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, किसी वेब पेज लिंक, छवि या चिन्ह या आइकॉन को क्या कहा जाता है जो किसी दूसरे वेब पेज से जोड़ता है? तो क्या कहेंगे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड या हाइपर लिंक बोलते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पच्चीस क्वेश्चन हुए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे, यस तो आपको प्रोवाइड करेंगे। कम से कम आपको हम ढाई सौ प्लस क्वेश्चन करवा दूँ, ये इसी तरह के प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चन थे। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर जरूर करना कराना भूलें। तो thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।